जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों दो डिवाइस हमारे पास में रिसेंटली लॉन्च हुई device Poco M6 Pro 5G device, जिसमें SD4Gen2 वाला प्रोसेसर मिलता है। ये अंडर 10 के एक ऐसा मोबाइल 5G mobile platform में अवेलेबल कराया गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। सेकेंडली हमारे पास में मोबाइल है Redmi Note 12 4G device, इसमें SD 685 वाला प्रोसेसर है, ये एक सिक्स एन एम प्रोसेसर है। यहाँ पे दोस्तों दोनों ही डिवाइस में पीछे कैमरा सेटअप आप देख सकते हो। POCO M6 Pro में आपको 50 प्लस टू मेगापिक्सल कैमरा मिलता है, जबकि Redmi Note 12 device में 50 plus eight plus two megapixel camera मिलता है। वैसे दोनों ही डिवाइस पंच होल डिस्प्ले के साथ में आती है। Redmi Note 12 device में आपको 6.67 इंचेस का FHD plus 120 hertz super AMOLED display मिलता है, जबकि POCO M6 Pro 5G device में आपको 6.79 इंचेस का एक FHD plus 90 hertz refresh rate वाला डिस्प्ले मिलता है। दोनों डिवाइस का six G B one twenty eight G B variant हमारे पास में है, MIUI 14 Android 13 के साथ दोनों ही डिवाइस आते हैं। यहाँ पे दोस्तों दोनों ही डिवाइस जो है five thousand M H battery के साथ में आते हैं। Redmi Note 12 में 33 वॉट और POCO M6 Pro में 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिलती है, बट प्रोसेसर का काफ़ी बड़ा डिफरेंस है, इसलिए यहाँ पे हम डीप स्पीड टेस्ट करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम बूटिंग टेस्ट करने वाले हैं। दोनों ही मोबाइल को हमने सेम टाइमिंग पे बूट करने के लिए छोड़ दिया है। देखते हैं कि कौन सा मोबाइल सबसे फास्टली यहाँ पे बूट होता है। मी का लोगो सबसे पहले यहाँ पे Redmi 12 में आ चुका है, Redmi Note 12 में, एंड यहाँ पे दोस्तों पोको का भी लोगो आ चुका है। दोनों ही मोबाइल स्ट्रगल कर रहे हैं एंड देखते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो POCO M6 Pro 5G device ने पहले बूट कर लिया, इस बूटिंग टेस्ट में ये विनर हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों ही डिवाइस को हमने सेम वाई पर Realme X7 से कनेक्ट कर रखा है। एक सिंपल सा 10 टू 12 MB का गेम हम डाउनलोड करने वाले हैं। दोनों ही को हमने सेम टाइमिंग पर टैप कर दिया है, थोड़ा सा कट एंड फास्ट फॉरवर्ड किया है ताकि फटाफट से हमें यहाँ पे रिजल्ट मिल सके। तो देखते हैं कि कौन से मोबाइल में सबसे पहले प्ले बटन हमें मिलता है। POCO M6 Pro में प्ले बटन मिल चुका है, ये विनर बन चुका है और यहाँ पे काफ़ी फास्ट इसने इस गेम को डाउनलोड कर लिया है। अब दोस्तों नेक्स्ट टेस्ट हमारा हम डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड टेस्ट करने वाले हैं। देखते हैं कि कौन से मोबाइल की डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड हमें ज़्यादा मिलती है। POCO M6 Pro जो डिवाइस है ये 5G device है और Redmi Note 12 ये एक 4G device है। यहाँ पे लाइट चली गई है, तभी दोस्तों यहाँ पे हम आपको स्कोर दिखा देंगे। देखते हैं यहाँ पे किसका ज़्यादा यहाँ पे डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़े से यहाँ पे जो डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड में POCO M6 Pro आगे है, इसलिए ये विनर बन जाता है। ज़्यादा डिफरेंस नहीं है बट फिर भी ये आगे है। यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट हमारा टेस्ट होने वाला है काइनमास्टर ऐप के through video rendering speed test. इससे पहले यहाँ पे परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, दोनों ही मोबाइल में 1080p 60 FPS तक के वीडियो आप काइनमास्टर ऐप के थ्रू बना सकते हो, आउटपुट ले सकते हो। हम सेम स्लाइड ले रहे हैं, सेम यहाँ पे वीडियो रेंडर करेंगे 1080p 60 FPS दोनों ही मोबाइल में हमने सेलेक्ट किया है एंड यहाँ पे हमने रख दिया है रेंडरिंग पे। देखते हैं सबसे पहले यहाँ पे कौन सा प्रोसेसर फास्टली वीडियो रेंडर करके देता है प्ले करने के लिए। अगेन से यहाँ पे देख सकते हो POCO M6 Pro 5G device, इसमें Snapdragon 4 Gen 2 वाला प्रोसेसर है, ये विनर बन जाता है, काफ़ी फास्ट प्रोसेसर है। अगला टेस्ट CPU throttling test हम करने वाले। इस टेस्ट से ये पता चल जाता है कि अगर आप गेमिंग और मल्टीटास्किंग कर रहे हैं तो CPU को, प्रोसेसर को कितना यहाँ पे स्ट्रगल करना पड़ता है। तो इसमें मिनिमम फाइव मिनट लगते हैं। थोड़ा सा कट एंड फास्ट फॉरवर्ड किया है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो Redmi Note 12 जो डिवाइस है इसमें आपको एक रेड लाइन दिख रही होगी, आपकी ऑलमोस्ट ग्रीन लाइन आपको POCO M6 Pro 5G device मिलती है। स्कोर अगर हम देखें तो यहाँ पे 83 वर्सेज 92 है। सिंपली दोस्तों यहाँ पे POCO M6 Pro SD 4 Gen 2 वाले प्रोसेसर के साथ में विनर बन जाता है। अब दोस्तों ऐप ओपनिंग टेस्ट हम करने वाले हैं। कुछ गेम ऑनलाइन ऑफलाइन और कुछ डेली यूजेस की ऐप को हमने सेलेक्ट किया है। यहाँ पे BGMI का सर्वर काफ़ी बिजी रहता है, इसलिए इसके बदले हमने यहाँ पे फ्री फायर मैक्स गेम को लिया है। सबसे पहले इसे ओपन करके देख लेते हैं कि कौन सा मोबाइल यहाँ पे इसे ओपन कर पाता है, POCO M6 Pro या फिर Redmi Note 12। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो जो डिवाइस है POCO M6 Pro 5G device, इसने इस गेम को पहले ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे नेक्स्ट गेम नेक्स्ट ऐप हम लेते हैं AnTuTu benchmark score, और दोनों का AnTuTu benchmark score भी हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो थोड़ा सा पहले Redmi Note 12 ने इसे पहले ओपन किया, बट AnTuTu benchmark score आप देख सकते हो ऑलमोस्ट एक से डेढ़ लाख का यहाँ पे डिफरेंस मिलता है, वो भी अंडर टेन के POCO M6 Pro device है और SD 4Gen2 वाला प्रोसेसर जो है काफ़ी अच्छा स्कोर लेता है, प्लस फोर लाख तक। यहाँ पे नेक्स्ट हम ओपन करते हैं टेम्पल रन गेम को, देख लेते हैं कि कौन सा मोबाइल सबसे पहले प्ले बटन हमें यहाँ पे अवेलेबल कराता है। दोनों मोबाइल वैसे लगे हुए हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो जो POCO M6 Pro 5G device है इसने यहाँ पे सबसे पहले प्ले बटन हमें अवेलेबल करा दिया। नेक्स्ट कैंडी क्रश गेम को ओपन करके देख लेते हैं कौन सा मोबाइल फटाफट से इस गेम को ओपन करता है, प्ले बटन हमें देता है। अगेन से यहाँ पे POCO M6 Pro 5G device ने इसे पहले ओपन किया है। अगला गेम यहाँ पे कृष्णा गेम को ओपन करके देखते हैं एंड देखते हैं कि यहाँ पे कौन सा मोबाइल फास्टली फास्टली इससे ओपन कर पाता है। अगेन से POCO M6 Pro 5G device ने इसे ओपन किया है। नेक्स्ट यहाँ पे दोस्तों लूडो किंग गेम को ओपन करते हैं, जिसे ऑनलाइन ऑफलाइन आप दोनों तरीके से खेल सकते हैं। देखते हैं सबसे पहले यहाँ पे प्ले बटन कौन सा मोबाइल देता है। तो अगेन से यहाँ पे POCO M6 Pro 5G device ने इसे पहले ओपन किया है। नेक्स्ट यूट्यूब ऐप को ओपन करके देखते हैं, जिसमें आप ये वीडियो देख रहे हो। वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो सब्सक्राइब जरूर से करके रख लीजिएगा इसी तरह की वीडियो के लिए। देखते हैं कि यहाँ पे यूट्यूब ऐप को सबसे पहले कौन सा मोबाइल अवेलेबल कराता है प्ले करने के लिए। अगेन से POCO M6 Pro 5G device ने यहाँ पे बाजी मार ली है। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास है क्रोम ब्राउज़र, जिसे आप डेली यूज़ तो करते ही होंगे। देखते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो, फिर यहाँ पे जो Redmi Note 12 डिवाइस है इसने अपना नाम दर्ज करा लिया है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे फ्लिपकार्ट ऑनलाइन शॉपिंग ऐप हम देखते हैं तो अगेन से यहाँ पे Redmi Note 12 जो डिवाइस है इसने इसे ओपन किया है। अमेजन एक और ऑनलाइन शॉपिंग ऐप को ओपन करके देखते हैं कौन सा मोबाइल फास्टली इसे ओपन करता है। ये लास्ट स्टेप हमारे पास में है। POCO M6 Pro 5G device ने इसे पहले ओपन कर लिया। अब जो बैकग्राउंड रनिंग ऐप है उसे ओपन करके रैम मैनेजमेंट चेक करते हैं। तो ये था दोस्तों दोनों ही मोबाइल के बीच में full comparison plus deep deep speed test, और दोनों ही मोबाइल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं अपने अपने प्राइस सेगमेंट के हिसाब से। बट POCO M6 Pro की बात ये अलग है, अंडर 10 के आपको 4 Gen 2 वाला प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन का, वो भी 4 nm प्रोसेसर। मोस्टली मैं कितनी बार वीडियो में बोल चुका हूँ कि अभी तक कोई भी कंपनी ने इसे अवेलेबल नहीं करा है इस प्राइस सेगमेंट में। हो सकता है आगे जाके हमें और भी कंपटीशन देखने मिले, बट क्लियरली और फ्लैट यहाँ पे आप देख सकते हो POCO M6 Pro 5G device, इसमें Snapdragon 4 Gen 2 वाला प्रोसेसर है, वो SD 685 processor को क्लियरली बीट करता है। यहाँ पे आप काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर लेते हैं अगर आप इस मोबाइल के साथ में जाते हैं, वो भी अंडर 10 के, ज़्यादा पैसे आपको खर्च नहीं करने पड़ेंगे। और भी बहुत सारे वीडियोस इस डिवाइस के रिगार्डिंग अवेलेबल है, डीप रिव्यू वीडियो भी चैनल पे अवेलेबल है, बहुत सारे टेस्ट हमने इस मोबाइल के साथ किए हैं, सारे कुछ वीडियोस चैनल पे अवेलेबल है, चेकआउट एक बार जरूर से करिएगा। डेफिनेटली अंडर 10 के एक best 5G device POCO M6 Pro है, जो कि एक गेमिंग डिवाइस है और काफ़ी अच्छा इसका कैमरा है और साथ ही में परफॉर्मेंस भी आपको बेस्ट मिल जाता है। कोई डाउट कोई क्वेश्चन आपके हैं तो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बोलते रहिए, वंदे मातरम।